हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BullBear Stock पर।
आलोक इंडस्ट्री, आज कंपनी का शेयर ओपन 19.30 जबकि इंट्राडे हाई 19.30 और लो 19.10 रहा। अगर मेरा इस शेयर में इन्वेस्टमेंट होता, मैं इसको लॉस में बेचकर बिल्कुल भी एग्जिट ना करता। कंपनी की प्रॉब्लम डेट बर्डन जरूर है, लेकिन कई इन्वेस्टर्स के मन में लिक्विडेशन वाला सवाल जरूर खड़ा हो जाता है। वैसे मैं आपको बताना चाहूँगा, ये कंपनी एक बार उस प्रोसेस की तरफ थी। उस टाइम पर रिलायंस इंडस्ट्री और जेएम फाइनेंशियल एसेट कंपनी ने इसको बचाया था। जब आप रिजल्ट्स देखते हैं तो कुछ सिर्फ स्टैंड अलोन को कंसिडर करते होंगे तो कुछ कॉन्सोलिडेटेड रिजल्ट्स को आपको दोनों ही देखने चाहिए। कॉन्सोलिडेटेड रिजल्ट्स में आलोक इंडस्ट्री की सब्सिडरी कंपनी भी होती है। फिलहाल कोविड भी एक रीज़न बना हुआ है। वैसे कंपनी की सेल्स हमें क्वार्टर टू क्वार्टर इंक्रीज होती नजर आई, जो अपने आप में काफ़ी बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है। अगर सेल्स बढ़ेगी तो याद रखना एक्सपेंसेस भी बढ़ेंगे, जो जस्टिफाई भी लगता है। लेकिन लॉस होने का रीज़न इंटरेस्ट पेमेंट भी हो सकती हैं। मेरा अपना मानना है प्रोमोटर्स को देखकर कॉन्फिडेंस जरूर बनता है, लेकिन अगर प्रोमोटर्स अपना स्टेक बेचकर बाहर निकले तो फिर याद रखना कॉन्फिडेंस लूज होता है। आलोक इंडस्ट्री में आरआईएल जैसे प्रोमोटर का होना अच्छा साइन हो सकता है। आज की pre open order collection summary में इंडिकेटिव इक्विलिब्रियम प्राइस और क्वांटिटी आपके सामने है। फ्यूचर प्लान्स अभी तक कुछ पता नहीं कंपनी के क्या होंगे, बाकी एक अच्छी और पॉजिटिव न्यूज़ की जरूर होप रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.